हेलो बच्चों, आप सभी का पुनः स्वागत करता हूं हिंदी मीडियम के इस नंबर वन चैनल shubham classed पर। मेरे प्यारे बच्चों, आज तीसरा हिस्सा है प्रश्नावली 6.3 का, टेंजेंट और नॉर्मल। ठीक है, आज आखिरी लेक्चर होगा और आज हम पूरे प्रश्नों को कवर कर लेंगे। ठीक है, कितने प्रश्न है भाई इसमें? चलिए 27 प्रश्न है, लगभग लगभग आज पूरे सवालों को हम कवर कर लेंगे। अगर आप एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव अवकलज के अनुप्रयोग का पहला पार्ट, सेकंड पार्ट नहीं देखे हैं तो ज़रूर जाके देखें, तभी आपको तीसरा पार्ट समझ में आएगा। जो बच्चे शुरुआत से देख रहे हैं उनका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। ठीक है, चलिए तो ज़्यादा वक्त न लेते हुए हम पहले यानी आज का जो पहला सवाल है और आपके बुक का दसवां प्रश्न, ठीक है, दसवां प्रश्न इसे हम मिटा देते हैं। तो टेंजेंट और नॉर्मल आई थिंक एकदम क्लियर हो गया होगा और तीन चार दिन जो टेस्ट चला है अनअकैडमी पर, आई होप कि आप इंजॉय किए होंगे और अच्छे अच्छे प्रश्नों को कराया गया। ठीक है, प्रश्न संख्या दस मैं यहाँ पर पढ़ दे रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर नाइन तक हम लोगों ने कल डिस्कस किया था। ठीक है, और लाइव क्लासेस की चिंता मत करें, चलेगी, बहुत जल्द ही चलेगी। ठीक है, एक बच्चे ने कहा सर आप Class 10 का लाइव क्लासेस का वादा करके आप नहीं आए, अनामिका, अनामिका बच्चे थी। ठीक, आज भी बच्चों का कुछ कमेंट हम पढ़ेंगे। प्रवणता वन वाली प्रश्न संख्या दस, पेज नंबर दो सौ अट्ठाईस। एक बच्चे, एक बच्चा कह रहा है सर मेरी बुक जो है चार सौ रुपये की मिल रही। बेटा आप दूसरी बुक ले रहे हैं, ठीक है, ये वाला, ये कवर वाली, देखिए ये जो कवर है ना, दिख रहा है ना आपको, ये खरीदना है। और इसका प्राइस जो है आपको, इसका जो प्राइस है करीब साठ रुपया होगा। ठीक है, अड़तालीस रुपया है, देख लीजिए ये अड़तालीस रुपया दिख रहा है ना, अड़तालीस रुपया है। तो आपको ये वाली बुक लेना है, चार सौ रुपये का नहीं मिलता है, सरकारी बुक है, इसी से आपके board exam में सवाल आते हैं। ठीक है, तो पहला प्रश्न है कि प्रवणता माइनस वन वाली सभी रेखाओं का समीकरण याद कीजिए जो वक्र को स्पर्श करती हैं। इस बार प्रश्न में हमें क्या दे दिया है बच्चा, ठीक है, प्रवणता दे दिया है वो भी कितना, माइनस वन। तो हम स्पर्श रेखा का समीकरण लिखना हो चाहे अविलंब रेखा का, हम कल से बोल रहे हैं कि आपको दो चीज चाहिए। ठीक है, एक तो प्रवणता, तो प्रवणता हमें दे दिया माइनस वन और हमको पॉइंट मिल जाए x zero comma y zero. ठीक है, ये नहीं दिया हमको। ठीक है, यानी हमको बिंदु निकालना है। हमको पहला काम यानी जो स्लोप है वो दे दिया है, इसकी हेल्प से हम पॉइंट ढूंढेंगे, क्योंकि स्पर्श रेखा का समीकरण लिखना है तो कहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, कहाँ पर ड्रॉ करेंगे, हमेशा आपको एक बिंदु चाहिए बेटा, ये बात समझ में आई, क्लियर हुआ। हमेशा कोई कर्व है तो कर्व पर एक पॉइंट हमेशा चाहिए, जहां पर आप स्पर्श रेखा ड्रॉ कर पाए। हम कहें स्पर्श रेखा ड्रॉ करिए तो आप तुरंत कहेंगे कि कहाँ ड्रॉ करें, यहाँ पर करें, यहाँ पर करें, यहाँ पर करें, यहाँ पर, तो वो पॉइंट हमें चाहिए। स्लोप हमें दे दिया है, ठीक है, तो स्लोप की सहायता से हम पॉइंट निकालेंगे और जैसे ही m हमें पता चल जाए, पॉइंट पता चल जाए, जो स्पर्श रेखा के समीकरण का फार्मूला है बेटा, ठीक है, इसलिए नोट करिए स्पर्श रेखा का, स्पर्श रेखा का समीकरण, स्पर्श रेखा का जो समीकरण का फार्मूला है बेटा क्या है बताइए, y माइनस वाई ज़ीरो, यहाँ पर है m x minus x zero, ये चीज, ये चीज हुआ, ठीक है। तो m तो पता है, तो x ज़ीरो वाई ज़ीरो हम ढूंढ के लाते हैं तो मेरा काम हो जाएगा। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। तो पहले क्या करेंगे बच्चा, d y by d x निकालेंगे, ठीक है, d y by d x निकालेंगे। सभी बच्चे सॉल्व करें, d y by d x निकालें। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव है बच्चा, ठीक है। सॉल्यूशन देखिए, कहीं पर भी आप पढ़ें क्लियर होना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, सवाल आपके दिमाग में फिट होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक क्या पढ़ा है बता दीजिए, मैक्सिमा मिनिमा हम बढ़ा देते हैं, उच्चिष्ट और निम्निष्ठ, निम्निष्ठ, उच्चिष्ट और निम्निष्ठ, मैक्सिमा मिनिमा, ठीक है। पांचों टॉपिक को कवर करेंगे, जल्द ही समाकलन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। Unacademy पर प्रैक्टिस भी कराया जाता है, यहाँ वहाँ पर भी क्लासेस चल रही हैं। वेक्टर अलजेब्रा, सदिश बीजगणित, तीस इकतीस उनतीस तीस इकतीस को हमने क्लास शेड्यूल कर दिया है। दस लेक्चर में हमने सदिश बीजगणित को कवर किया है, वहाँ से भी आपको आठ नंबर आते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे बच्चा, d y by d x निकालेंगे। D y by d x निकाल दीजिए। अगर मैं गलत ना हूं तो इसका d y by d x जो आएगा माइनस वन अपान में एक्स माइनस वन का स्क्वायर आएगा, ये चीज़ आएगा। अब कहेंगे ये कैसे आया, अरे बच्चा जो d y by d x, ठीक है, वन बाई एक्स का जो होता है वो minus one by x square होता है। अब बहुत बच्चे इसी में परेशान होंगे कि अरे ये कैसे आ गया। D y by d x, x को ऊपर ले जाएंगे, इसको कर सकते हैं क्या, एक्स के पावर माइनस वन, इसमें कोई दिक्कत है क्या, इसमें तो कोई दिक्कत होगा नहीं। माइनस वन को आगे लाएंगे जो रूल है, और एक पावर कम हो जाता है माइनस वन माइनस, ठीक है, ये तो माइनस वन ठीक हुआ, ये एक्स के पावर माइनस टू हो गया बच्चा, माइनस वन को ऊपर रोके रहिए, एक्स ये नीचे ला दीजिए, आया ना, यानी वन बाई एक्स का जो डिफ्रेंसिएशन है वो है minus one by x square, बस एक्स के जगह एक्स माइनस वन है तो यहाँ पर एक्स माइनस वन के स्क्वायर हो जाएगा। लॉग एक्स का अवकलन वन बाई एक्स होता है, इतना जल्दीबाजी में लड़के होते हैं ना, ठीक है, मुझे पता है क्या गलती होगा। वन बाई एक्स का अवकलन जो है तुरंत लॉग एक्स कर देंगे, ठीक है, होता है दिमाग में, इसी तरह से दिमाग में एग्जाम के समय बड़ी स्थिति खराब होती है, कई चीज़ें चलता रहता है ना, पेपर बैक टू बैक होता है। मैथ के मैथ का पेपर है, पता चला मैथ के बाद फिजिक्स का है, तो फिजिक्स का भी चीज़ दिमाग में घूमता रहता है, तो घोल मिल हो जाता है, ठीक है। इसीलिए चीज़ों को क्लियर करना है, मैं कहाँ पे गलती हो सकती है उस पर बार बार हम फोकस कर रहे हैं, ठीक है बच्चा। यही तो d y by d x हमको दिया है, D Y by D x स्पर्श रेखा का प्रवणता ही देता है। कितना दिया है, चूंकि देखिएगा, चूंकि बच्चा d y by d x हमारा दिया है कितना, माइनस वन, यहीं पर रख देंगे, तो रख देंगे यहाँ पर तो क्या आ जाएगा माइनस वन, यहाँ पर हो जाएगा माइनस वन अपान में एक्स माइनस वन का स्क्वायर। इसमें कोई दिक्कत है, ये माइनस से माइनस कट जाएगा, ठीक है। इसको इधर ला दीजिए, एक्स माइनस वन का स्क्वायर बेटा यहाँ पर हो जाएगा,
दोस्तों अगर आप यूपी बोर्ड के स्टूडेंट हो तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है। जैसा आप सभी को पता है आपके हाफ ईयरली एग्जाम पास में है और इस हाफ ईयरली एग्जाम के मार्क्स भी इस बार ऐड होंगे। तो इसी को देखते हुए हाफ ईयरली एग्जाम की ज़बरदस्त तैयारी कराने के लिए Unacademy आपके लिए लेकर आए हैं हल्ला बोल यूपी बोर्ड 2021-22, जिसमें आपको बताया जाएगा कि आप अपने सभी विषयों की तैयारी कैसे करें। हर सब्जेक्ट के एक्सपर्ट टीचर आपको बताएंगे कि उस सब्जेक्ट में आप कैसे 90 प्लस ला सकते हैं, कौन सा चैप्टर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्या सिलेबस है, कैसे न्यूमेरिकल रिएक्शन कैसे तैयार करना है और कैसे आप अपना रिवीजन करेंगे। और तीन साल के पेपर में जो एमसीक्यू क्वेश्चन आए थे उनका लाइव सॉल्यूशन इस क्लास में कराया जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं, अगर आप यूपी बोर्ड के हो तो आप इस क्लास में जरूर enroll करो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन आपको वहां पर इनवाइट कोड में शुभम यूपी टेन ये कोड जरूर डालना, तभी आप इस क्लास में फ्री में enroll कर सकते हो। सभी क्लासेस के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाकर enroll कर लो, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है।
हो जाएगा वन। मेरी बात समझ आई? तो यहाँ से स्क्वायर हटेगा, ठीक है, ये plus minus under root one आ जाएगा। क्लियर हुआ? प्लस माइनस यहाँ पर आ जाएगा बच्चा, प्लस माइनस वन का वर्गमूल आता है वन। अगर आप प्लस साइन लेंगे बेटा, ठीक है, x minus one plus one, तो एक्स का मान आ जाएगा दो, ठीक है। अगर आप माइनस साइन लेंगे बेटा, ठीक है, अगर आप माइनस साइन लेंगे x minus one equal to minus one, x का मान आ जाएगा शून्य, यानी ये x का दो मान आया, ठीक है। तो y कहाँ से आएगा, y भी चाहिए, ठीक है। X के x equal to to, यहाँ पर पहले बोल दिया कि x equal to minus one नहीं होना चाहिए, क्योंकि x equal to minus one पे जो y का मान होगा इनफाइनाइट हो जाएगा, बिंदु अपरिभाषित हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया। तो यहाँ पर देखिए स्लोप तो हमको पता है, स्लोप हमको पता है, हम पॉइंट ढूंढ रहे हैं, तो स्पर्श रेखा का समीकरण निकल जाएगा, ठीक है। चलिए कैलकुलेट करिए, कैलकुलेट करिए। X equal to zero पर, x equal to zero पर, ठीक है, y का मान निकालिए, वन अपान में x equal to zero पे ज़ीरो माइनस वन, y का मान आ जाएगा माइनस वन। एक बिंदु हमारा ये हो जाएगा ज़ीरो कॉमा माइनस वन, ठीक है। X equal to to पर y का मान निकालिए, x equal to to पर y का मान निकालेंगे बेटा टू माइनस वन हो जाएगा। फाइनली यहाँ पर तो p का मान यहाँ पर टू कॉमा वन, ठीक है, ये समझ में आ रहा है ना। ये at x equal to zero पर और at x equal to two पर, तो हमें दो बिंदु मिल गए जहां पर स्पर्श रेखा की जो प्रवणता है माइनस वन होगा, तो दो बिंदु होगा तो दो स्पर्श रेखा का समीकरण आएगा, ठीक है। एक ही स्लोप के अलग अलग बिंदुओं पर स्पर्श रेखा अलग अलग हो सकती है। कैसे, ग्राफ से देखिए, ठीक है, ग्राफ से देखिए। इस तरह से अगर आप ड्रॉ कर रहे हैं, इस पर इस पर जो लाइन होगी और इस पर जो लाइन होगी, देखिए दोनों का स्लोप समान होगा, लेकिन दोनों अलग अलग बिंदु हैं तो दोनों का समीकरण भी अलग अलग हो जाएगा, ठीक है, ये बात हुआ। तो समीकरण लिख लीजिए, बहुत आसान है। अब बिंदु मिल गया P और P डैश मान लीजिए इसको, क्लियर हुआ। इसी को इसी को बोलते हैं, इसी को नाम देंगे x zero y zero, इसको x zero dash कर दीजिए, y zero dash कर दीजिए, इसमें क्या दिक्कत है, हो गया। इसलिए स्पर्श रेखा का, ठीक है बच्चा, प्रश्न संख्या अगर 10 आप कर लेंगे तो क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 11 और 12 बताने की आवश्यकता ही नहीं है, एकदम सेम टाइप का प्रश्न है, एकदम सिमिलर प्रश्न है, ठीक है, इसीलिए इसमें मैं फोकस कर रहा हूँ। आखिरी लेक्चर होगा स्पर्श रेखा और अवलंब का, तीन तीन लेक्चर में चीज़ों को कवर कर दिया जाएगा, ठीक है। इसलिए स्पर्श रेखा का ये सारा कॉन्सेप्ट दिमाग में रहना चाहिए। स्पर्श रेखा का समीकरण बहुत बढ़िया, आप सब आप रिस्पॉन्स दे रहे हैं, अच्छा लग रहा है। हज़ार की संख्या में डेली बच्चे जो रेगुलर जुड़े हैं, जो शुरुआत से जुड़े हैं, यही देखिए संख्या बाद में तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार हो जाता है board exam के समय, लेकिन आप जो हज़ार की संख्या में हैं, आप रेगुलर देख रहे हैं। मैं दावे के साथ करता हूँ कि आपका नंबर भी अच्छा आएगा, आपका ज्ञान भी अच्छा होगा, मैथ में आप बहुत अच्छा चीज़ सीखेंगे। आने वाले दिनों में अगर आपको पढ़ाने की आवश्यकता हो गई, किसी को बताने की आवश्यकता हो गई, तो आप बता भी सकते हैं, क्योंकि आपने इस चीज़ों को सीखा है, रटा नहीं है, ठीक है। फार्मूला क्या हो जाएगा बच्चा, y minus y zero M x minus x zero, ठीक है। तो y माइनस वाई ज़ीरो क्या है बच्चा यहाँ पर, माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। स्लोप क्या है, माइनस वन, ठीक है। X माइनस एक्स ज़ीरो क्या है बच्चा, ज़ीरो है, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा y प्लस वन, ये माइनस एक्स, इसको इधर लाएंगे, x plus y plus one equal to यहाँ पर हो जाएगा जीरो, ठीक है। ये चीज़ हुआ, x plus y plus one equal to zero, ये, ये हमारा पहला स्पर्श रेखा का समीकरण हुआ, ठीक है। दूसरे स्पर्श रेखा का समीकरण क्या हो जाएगा, y minus y zero dash, ठीक है, m तो वही रहेगा, x minus x zero dash, ठीक है। y minus y zero dash, y minus यहाँ पर हो जाएगा ये वन, स्लोप क्या है माइनस वन, एक्स तो x रहेगा, यहाँ पर हो जाएगा two, y minus one minus x plus two, इसको इधर ला देंगे x plus y minus three equal to zero, ठीक है। सवाल को आपको ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। सवाल में ही जवाब छिपा होता है। मैं बार बार बोल रहा था कि अगर स्पर्श रेखा का समीकरण लिखना है बच्चा, ठीक है, इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लाइन लिखना है, तो आपको दो ही चीज चाहिए। क्या चाहिए भैया, प्रवणता m जो कि दिया हुआ है प्रश्न में, और हमको बिंदु चाहिए, तो बिंदु हमको नहीं दिया था और इस प्रवणता की हेल्प से हमने बिंदु को निकाला, ठीक है, ये तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर, इस पे हमने इसलिए फोकस किया ताकि क्वेश्चन नंबर 11 सेम तरह से, क्वेश्चन नंबर 12 भी सेम तरह से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 11 सेम है, कह रहा है कि प्रवणता माइनस वन वाले, प्रवणता दो वाले सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो वक्र को स्पर्श करती है। बस कर्व बदल गया है, y equal to one upon में एक्स माइनस थ्री हो गया है, ठीक है। और प्रवणता क्या है इस बार, प्रवणता क्या है बच्चा, m क्या है इस बार, थ्री है, ठीक है ना, दो है जी, दो है, तो हो गया। सेम तरह से प्रश्न है, बिल्कुल चेंज नहीं है। यहाँ पर x का दो मान आएगा, x के दो मान के करस्पॉन्डिंग y का भी दो मान आएगा, एक मान भी आ सकता है, ठीक है। अच्छा, ये जो लास्ट में आया था x माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू वन, यहाँ से कितने बच्चे एक ही मान निकालते हैं, ये बहुत बड़ा मिस्टेक है। स्क्वायर हटता है बच्चा, ठीक है, स्क्वायर हटता है तो हमेशा प्लस माइनस आता है, ये चीज़ आप दिमाग में रखिए। अगर आप प्लस माइनस नहीं लेंगे तो x का एक ही मान आएगा, और x का एक मान आएगा तो y का एक मान आएगा, और एक ही समीकरण आप पाएंगे, और आप एग्जाम में पता चला कि दो समीकरण सही है, तो यहाँ से मिस्टेक हो जाएगा, नंबर आपका कट जाएगा बेमतलब का, ठीक है। सब कुछ आपने सही किया, तो एक चीज़ दिमाग में नोट पॉइंट कर लीजिए, ठीक है।
जो भी चीज़ें हैं आपको प्रॉपर वे में बताया जाएगा, कोई भी क्वेश्चन किसी भी प्रकार का आपको छोड़ा नहीं जाएगा, बशर्ते आपको सेशन पूरा अटेंड करना है। 30 से 35 मिनट, ज़्यादा ज़्यादा कभी 40 मिनट हो गया, इससे ज़्यादा आपको नहीं समय देना है, ठीक है। एक्स स्क्वायर इक्वल टू बेटा अल्फा है, तो ये जो स्क्वायर हटता है तो plus minus under root alpha आ जाता है, ये चीज़ क्लियर हुआ। प्रश्न संख्या बारह, प्रश्न संख्या बारह देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि जो हमारा सेम टाइप का प्रश्न है, सेम टाइप, कह रहा है प्रवणता जीरो वाली सभी रेखाओं का समीकरण ज्ञात कीजिए जो कि वक्र वन अपान में x square minus two x plus three को स्पर्श करता है। फिर से वही सवाल है, प्रवणता क्या दिया है बच्चा, यहाँ पर प्रवणता इस बार जीरो दिया है, तो दिया है तो दिया है, उसमें क्या दिक्कत है। स्लोप हमारा इस बार जीरो दिया है, आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, वहीं पॉइंट ढूंढना है, पॉइंट मिल जाए ठीक है तो हमारा समीकरण आराम से लिखा जाएगा, ठीक है। क्या y minus y zero m x minus x zero, ठीक है, ये चीज़ आराम से काम हो जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर दस हमने अच्छे से बताया, सेम टाइप का क्वेश्चन नंबर ग्यारह था, बारह, ठीक है। प्रश्न संख्या तेरह देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है, कई बार पूछा गया है board exam में। प्रश्न हम यहाँ पर ये संभवतः तेरह है ना, यहाँ पर मिस्टेक से लिखा गया तेरह। आपके पास बुक होना चाहिए, सारे सवाल यहाँ पर पूरी तरह से लिख पाना संभव नहीं है, किताब है, आप एक नज़र देख सकते हैं, पेज नंबर दो सौ अट्ठाईस, एनसीईआरटी की बुक की बात हो रही है। कल एक बच्चे ने कमेंट किया कि सर मेरी किताब लेने गए थे, चार सौ रुपये का मिल रहा है। चार सौ रुपया में भैया यूपी बोर्ड की पूरी किताब आ जाएगी, वो भी ग्यारह बारह दोनों का, ठीक है, एक आध लोगों का और आ जाएगा उसमें चार सौ में। ये अड़तालीस रुपया की बुक है, ठीक है। आप पता ना कौन सा बुक ले लिए हैं, थोड़ा अगल बगल अपने दोस्त यार मित्रों से पूछ लीजिए कि भैया कौन सी किताब चल रही है यूपी बोर्ड में, ठीक है। तो चार सौ रुपये वाली ले लेंगे तो सवाल भी नहीं फंसेगा, टेढ़े मेढ़े सवाल आप करके जाएंगे, वहाँ भी दिक्कत, पैसा भी ज़्यादा लग रहा है, यहाँ भी सवाल मैच नहीं कर रहा है कि सर कौन सा सवाल करा रहे हैं, तो मतलब चारों तरफ से समस्या ही समस्या है, ठीक है। कह रहा है कि वक्र x square by nine plus y square by sixteen equal to one पर उन बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जिन पर स्पर्श रेखाएं एक्स एक्सिस के समांतर हैं, पहला केस। दूसरा केस है कि वाई एक्सिस के समांतर है। हमने बताया था कि जब स्पर्श रेखा बेटा एक्स एक्सिस के पैरेलल होती है तो प्रवणता शून्य होता है, ठीक है। और जब रेखा वाई एक्सिस के पैरेलल, इसीलिए हम बोलते हैं ना कि लेक्चर वन और लेक्चर टू देखिए, ठीक है, पार्ट वन और पार्ट सेकंड देखेंगे तभी पार्ट थर्ड समझ में आएगा। एक दूसरे से जो लेक्चर होता है कनेक्टेड होता है, कभी ऐसा नहीं होता है कि आप लेक्चर थ्री देखें वन टू नहीं देखें तो आपको समझ में आ जाएगा। ऐसा होता तो मैं आखिरी लेक्चर क्यों नहीं देखता, ठीक है। वन टू थ्री चीज़ों को सीक्वेंस वाइज क्यों बनाया गया है, उसका कारण है, ठीक है। तो सबसे पहले दिए हुए कर्व का हम क्या करेंगे, देखिए d y by d x आपको तो निकालना ही निकालना है, इससे आप बच नहीं सकते। इसका d y by d x निकालेंगे, दोनों साइड क्या कर दीजिए, d y by d x चिपका दीजिए, बहुत आसान है, ठीक है। एक्स स्क्वायर बाई नाइन, ठीक है बच्चा, यहाँ पर हो जाएगा y square by sixteen, clear हुआ बच्चा। यहाँ पर हो जाएगा d y by d x, यहाँ पर वन, वन का अवकलन जीरो, इसमें कोई दिक्कत नहीं हुआ, ठीक है। तो दिक्कत किस में है, किसी में दिक्कत नहीं होगा भाई, ठीक है। तो यहाँ पर अगला स्टेप देखें थोड़ा सा, हाँ एक्स स्क्वायर यहाँ पर वन बाई नाइन तो ज्यों कहते हूँ, एक्स स्क्वायर का अवकलन बच्चा टू एक्स हो जाएगा, ये वन बाई सिक्सटीन ज्यों कहते हूँ, वाई स्क्वायर का अवकलन क्या हो जाएगा टू वाई इंटू यहाँ पर बच्चा हो जाएगा d y by d x, और यहाँ तो जीरो है ही है, इसमें कोई दिक्कत है? अगर आप d y by d x निकालने में गलती कर दिए तब आपकी समस्या है। इस बार स्पर्श रेखा और अभिलंब का समीकरण नहीं पूछा है बच्चा, बिंदु पूछा है, ठीक है, पॉइंट पूछा है। देखिए तीन चीजें पूछ सकता है, एक तो प्रवणता, एक बिंदु और एक समीकरण, ठीक है। तो हर टाइप के सवाल कराए जा रहे हैं आपको। थोड़ा सा कमेंट देख लेते हैं, कल कल बच्चों ने कुछ बातें पूछा तो उसको हम बता दे रहे हैं, ठीक है। एक एक दो बच्चों का कमेंट देख लेते हैं इसमें, क्लियर हुआ। सेशन को हम पूरा कवर करेंगे, सेशन को हम पूरा कवर करेंगे, बिल्कुल परेशान मत होइएगा, ठीक है। एक मिनट एक मिनट देख लेते हैं, कुछ बच्चों का कमेंट देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। एक बच्चे ने कल क्या पूछा था भाई, आप बहुत नाराज़ हैं, हमें पता है, लाइव क्लासेज ना होने की वजह से आप बहुत नाराज़ हैं, ठीक है। सर हमें chapter 6 बहुत अच्छे से समझ आ रहा है, thank you so much sir, keep it up. इसका क्या मतलब है, कीप इट अप मतलब कंटिन्यू रखिए। ये पूजा माहौर का कहना है। समझ में आएगा क्यों नहीं, आप रेगुलर स्टूडेंट हैं, आप प्रतिदिन देख रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो मेहनत का परिमाण तो मिलना ही है, फल मिलना ही है, ठीक है। सर प्लीज़ डेली क्लास लगाइए। अरे अगर सात दिन में पाँच दिन लग रहा है तो डेली ही माना जाएगा, अदर सब्जेक्ट भी तो है। मैथ में सौ में सौ लेके आ गए, बाकी सब में फेल हो गए तो दिक्कत हो गया ना।
सर मेरा मैं अलग है, यही चंदन सिंह शायद कह रहे थे क्या सर मेरे में अलग है, आपकी बुक अलग है, ठीक है। एक question, love you sir, Deepak Sharma बोल रहे हैं, love you too sir. Book चार सौ रुपये की हो गई है। राजन वर्मा, अरे भैया चार सौ रुपये की इतना भी अनर्गल नहीं है, इतनी भी महंगाई नहीं है कि उनचास रुपये की बुक चार सौ रुपये में बिकने लगी, गलत खरीद ही रहा है। हाँ नो फैक्ट सर जी, गुड आफ्टरनून। नहीं कोई बात थी, एक बच्चा पूछा था उसी को हम देख रहे हैं। You are my best teacher, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, सौरभ सर कुमार कह रहे हैं। चलिए थैंक यू सो मच। खुशी बहुत, नमस्ते सर, नमस्ते बेटा आपका भी। चरण स्पर्श डियर्स, ये सुरजीत राठौर का हमेशा यही रहता है, चरण स्पर्श, इतना शुद्ध हिंदी कहाँ से लाए हैं, बहुत हम लोग भी बोलते थे पहले, ठीक है, चरण स्पर्श गुरुजी, ठीक है। अब तो सिर्फ बोलने के लिए ही है, कोई स्पर्श करता है नहीं, मॉडर्न डे आधुनिक युग आ गया है, ठीक है। यहाँ पर d y by d x निकालिए पहले, इसको ढकेल के उधर करिए, ठीक है। ये हो जाएगा बच्चा एक बटा में सोलह, यहाँ पर two y d y by d x, ठीक है, माइनस यहाँ पर हो जाएगा बच्चा two by nine into x, थोड़ा सा इसको मोटा कर दिया जाए, ठीक है। क्लियर हुआ? क्लियर दिख रहा है ना? दिखेगा। देखिए यहाँ से टू से टू टू कट जाएगा। अभी देखिए d y by d x निकालना है, d y by d x निकालिए, सोलह को इधर करेंगे बच्चा, सोलह बटा में नौ, ये एक्स है, वाई को इधर कर दीजिए, मल्टीप्लाई है, डिवाइड करने लगेगा, ये चीज हुआ। घबराइएगा मत, बिल्कुल नहीं। अभी डी देखिए आपको d y by d x निकालना है, ये आप कसम खा लीजिए, स्पर्श रेखा और अभिलंब का जहां नाम आ गया आपको d y by d x निकालना ही निकालना है, ठीक है। तो यहां पर केस नंबर वन देखें, केस नंबर वन हमें बिंदु ढूंढना है जब, केस नंबर वन क्या है बेटा, जब स्पर्श रेखा, ठीक है, कल हमने बहुत अच्छे से बताया था कि जब स्पर्श रेखा एक्स अक्ष के समांतर, ठीक है, एक्स अक्ष के समांतर समांतर होगी, ठीक है, तो क्या होता है, जब रेखा एक्स एक्सिस के समांतर होती है बेटा, तो उस केस में d y by d x हमारा जीरो हो जाता है, या हम हिंदी में बोलें तो प्रवणता, स्लोप, ठीक है, स्लोप शून्य हो जाता है। ये कई बार हमने बताया है, इसको हम ग्राफिकली भी बता देते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा, इसको स्टार मार्क कर लीजिएगा। तो d y by d x निकला ही है, तो निकला है तो निकाल दीजिए, यहाँ पे सोलह बटा में नौ, यहाँ पर x by y equal to zero, ये सब के सब y नौ माइनस सोलह एक्स, ठीक है बच्चा, zero into nine y, finally zero आ जाएगा। X कितना आ जाएगा बेटा, जीरो बटा में माइनस सोलह, जीरो आ गया, यानी x का मान आ गया जीरो। अगर x का मान जीरो आ गया तो y कहाँ से निकलेगा? अरे ये है ना, सारे दुखों का इलाज समीकरण नंबर एक से ही है, ठीक है। वहीं से d y by d x, वहीं से प्रवणता, वहीं से सब कुछ, ठीक है। कर्व नहीं तो कुछ नहीं। कमेंट आज के सेशन के लिए आप कर सकते हैं। मैं तीन शब्द देता हूं आपको, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। आज का सेशन कैसा लगा तीन शब्दों में आप व्यक्त करना है। बहुत तीनों शब्द आप कह सकते हैं, बहुत अच्छा लगा तो शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। सिर्फ शानदार लगा तो शानदार कह सकते हैं। ये एक तरह से एक ऑब्जर्वेशन है, मैं देखना चाहता हूँ कि वाकई में कैसा आपको सेशन लग रहा है, ठीक है। और भी चीज़ें सही करने की ज़रूरत है। एक्स का मान जीरो रखेंगे बच्चा, यहाँ पर जीरो, ध्यान दीजिएगा। इतना नोट कर लिया ना, इतना नोट कर लिया डी वाई डी एक्स का। ये क्यों बड़ा नहीं आ रहा जी, ठीक है, ये बड़ा क्यों नहीं आ रहा है? यहाँ पर ये क्या है भाई, सोलह था ना, तो जैसे x का मान इसमें जीरो रखेंगे, x का मान जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो, ठीक है, वाई स्क्वायर इजकल यहाँ पर सिक्सटीन, ठीक है, वाई स्क्वायर इजकल टू यहाँ पर हो जाएगा सोलह, तो y इजकल टू हो जाएगा फिर से प्लस माइनस सिक्सटीन। यहाँ से दो मान आएगा बच्चा, प्लस माइनस फोर, यानी x इजकल टू जीरो पर y हमेशा दो मान दे रहा है, यानी कि दो बिंदु मिल गए हमें, ठीक है। वही पॉइंट वह ढूंढना था हमें, वही पॉइंट बताना था, इसलिए इसलिए हमारा पॉइंट क्या होगा बच्चा, जीरो, और यहाँ से प्लस फोर लेंगे, प्लस फोर, और एक बिंदु हो जाएगा जीरो, यहाँ पर माइनस फोर। यही आपका आंसर होगा। मैं आंसर आंसर देखता भी नहीं, थोड़ा बहुत होगा तो कैलकुलेशन ही गलत होगा ना, इससे ज़्यादा थोड़ा होगा। जो प्रोसेस है सवाल को हल करने का वो मेरा सही होना चाहिए। और एक चीज़ हम और कहेंगे बच्चा कि जब भी आप सवाल लगाएं तो उतारते समय प्रश्न को कभी गलत ना उतारें, इस पे भी चर्चा करेंगे। इसी में ओहो d y by d x, d y by d x क्या था, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक minute, d y by d x कहाँ गया, हम्म D Y by D x कितना था जी? हाँ D Y by D x का काम है अभी, यही था ना, ये था D Y by D x का काम है अभी। चलिए ठीक है, अभी केस नंबर सेकंड भी है। हाँ भाई बिंदु हो गया। यहाँ पर हमारा जो D Y by D x है बच्चा, D Y by D x है माइनस सोलह बटा में नाइन एक्स बाई वाई, ठीक है, ये चीज। यहाँ पर केस नंबर सेकंड है, ठीक है, केस नंबर सेकंड है, देखिएगा जब स्पर्श रेखा यहाँ पर सिर्फ वाई एक्सिस के समांतर हो जाए, ठीक है बेटा, कोई भी स्पर्श रेखा मान लीजिए ऐसा कर्व है, एक कर्व है, अगर आपने ड्रॉ किया है ऐसे एक बिंदु पर x zero comma y zero पर, ठीक है, तो यहाँ पर ये थीटा हमारा 90 डिग्री हो जाता है, ये स्पर्श रेखा है बच्चा, ठीक है, और थीटा 90 है तो इसका जब टेन लेते हैं तो वही तो हमारा प्रवणता होता है, ये कई बार बता चुके हैं, इनफाइनाइट आ जाता है, एम का मान इनफाइनाइट। इस केस में जब हमारा स्पर्श रेखा वाई एक्सिस के पैरेलल है, समांतर है, ठीक है, उस केस में, उस केस में क्या होगा, m हमारा इनफाइनाइट हो जाएगा, बस m ही हमारा क्या होता है, ये dy, इसको देखिए कैलकुलेट करने में बड़ा मिस्टेक होता है, dy by D x ही तो हमारा m होता है, प्रवणता होता है, dy by D x अब तो समझ में आ गया कितना है भैया, सोलह बटा में नाइन। ये देखिए कैलकुलेट कैसे होगा, इनफाइनाइट, इसको कैलकुलेट करिएगा, समझिएगा। देखिए अब क्या होगा, इसमें क्या करते हैं बच्चे कि नाइन इंटू वाई को इनफाइनाइट में मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। देखिए आप जो मिस्टेक करेंगे वैसे नहीं करना, आप जो करेंगे वो हम बता दे रहे हैं, ठीक है। नाइन वाई इंटू इनफाइनाइट, आप यहाँ पर ला देंगे इनफाइनाइट, यही ना, एक्स इनफाइनाइट से भाग देंगे, इसको देंगे तो ये आ जाएगा इनफाइनाइट, यानी एक्स का मान आ गया इनफाइनाइट, ठीक है। लेकिन ये नहीं होगा, ये आपके अकॉर्डिंग, लेकिन जो एग्जैक्ट है, जो इसको हल करने का जो तरीका है मैं वो बता रहा हूँ। देखिए हर दिन आप सीखते हैं थोड़ा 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 थोड़ा, ठीक है। यहाँ पर जो है बच्चा ये माइनस सोलह एक्स, ये अगर कुछ नहीं है तो इससे एन वन इनफाइनाइट को इधर भेज देंगे, ठीक है। यहाँ पर हो जाएगा नाइन वाई इंटू वन, ये चीज़ ये नीचे था इधर भेज दिए, जो ऊपर था इसको इधर ला दिए। किसी संख्या में इनफाइनाइट से भाग देते हैं बच्चा तो जीरो आ जाता है, ठीक है, जीरो आ जाता है, ठीक है। यानी कि nine y is equal to zero, y is equal to हो जाएगा जीरो बाई नाइन, फाइनली आ जाएगा जीरो। ये ऐसे सॉल्व करते हैं, ठीक है।
अब y ज़ीरो है तो x कहाँ से निकलेगा, ये वही यहाँ पर, ठीक है, y ज़ीरो का मान समीकरण नंबर स्टार में रख देंगे, x का दो माना जाएगा, यानी x square by nine zero equal to यहाँ पर वन, ठीक है, एक्स स्क्वायर यहाँ पर nine, x equal to plus minus three, ठीक है, हो गया प्लस माइनस थ्री। इसलिए बिंदु क्या हो जाएगा बच्चा, एक प्लस थ्री कॉमा ज़ीरो और एक दूसरा बिंदु हो जाएगा माइनस थ्री कॉमा ज़ीरो। ये उतना आसान नहीं है जितना देखने में लग रहा है, पॉइंट ढूंढना ही बहुत आसान बात नहीं है, ठीक है, एड़ी चोटी का जोर लग जाता है भैया। Question number fourteen, question number fourteen बच्चा यहाँ पर देख लें, कोई इश्यू तो नहीं ना है, रिकॉर्डिंग चालू है ना, बाद में पता चला कि रिकॉर्डिंग में नहीं चल रहा है, ठीक है, सब कुछ सही है, एवरीथिंग इज परफेक्ट। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पहला, चौदह चौदह का पहला, बाकी सारे प्रश्न आप कर लेंगे, आराम से कर ले जाएंगे, धीरे धीरे आप कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठ गया होगा ना। 200 लाइक तो बनता ही है यार, इतना तो बन जाता है, इतना मैं खुद को कह सकता हूँ कि आ, मेरा बनता है, ठीक है। अगर नहीं, अगर आप नहीं दे रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि मुझे और बेटर करना है। दिए क्वेश्चन नंबर 14, दिए गए वक्रों पर निर्दिष्ट बिंदुओं पर स्पर्श रेखा और अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना, ये बहुत आसान है। आपको कर्व दिया है और बिंदु दिया है, सवाल में ये बोल दिया है कि आपको स्पर्श रेखा और अभिलंब दोनों का समीकरण लिखना है। मेरी बात समझ में आ रही है? टेंजेंट लाइन बहुत आसान है, पॉइंट दे दिया है, चलिए आधा काम तो हमारा ऐसे हो गया। तो पहले स्पर्श रेखा का जुगाड़ लगाते हैं, ठीक है। स्पर्श रेखा का समीकरण लिखना हो तो स्पर्श रेखा की प्रवणता चाहिए ना, बोलिए हाँ या ना, तो निकाल दो भैया d y by d x. ये d y by d x बड़ी कामी चीज निकल गया। अभी तो आप फोर एक्स की हो जाएगा बच्चा, एटीन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स एक्स, ठीक है, एक्स का अवकलन वन हो जाएगा यहाँ पर टेन और फाइव का जीरो हो जाएगा, जीरो नहीं लिख रहे, ठीक है। आप d y by d x clear हो बच्चा, किस बिंदु पर निकालेंगे, जीरो कॉमा फाइव पर, ठीक है। इसको हम नाम दे देते हैं एम वन, जो कि स्पर्श रेखा की प्रवणता आएगी। जीरो कॉमा फाइव मतलब एक्स इक्वल टू जीरो पर, वाई हमारा फाइव है, इधर वाई कहीं है नहीं, एक्स का मान जीरो रखेंगे जीरो आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, माइनस टेन, फाइनली आ गया माइनस टेन।
ये क्लियर, क्लियर हुआ? यानी स्पर्श रेखा की प्रवणता, इसलिए लिख लीजिए ये स्पर्श रेखा की प्रवणता है, स्पर्श रेखा की प्रवणता, ठीक है बच्चा, इसको लिखिए कॉपी पर। ये इसको हमने एम वन नाम दिया है, जो कि हो गया माइनस टेन। अभी देखिए ये भी, इसलिए स्पर्श रेखा का समीकरण क्या हो जाएगा बच्चा, formula y minus y zero M one x minus x zero. और एक्स जीरो वाई जीरो क्या है? अरे यही भैया, ये जो जीरो कॉमा फाइव है ना, यही एक्स जीरो वाई जीरो है, जो बिंदु है। मेरी बात समझ में आ रही है? तो हो गया, एम वन पता चली गया है, वाई माइनस वाई जीरो क्या है बच्चा, फाइव, ये हो जाएगा minus ten, x minus x zero, x zero हमारा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात हुआ, तो y माइनस फाइव क्लियर हुआ, यहाँ पर हो जाएगा माइनस टेन एक्स, सबको इधर ला दीजिए, y is equal to यहाँ पर हो जाएगा ten x minus five is equal to zero. ये किसका समीकरण हुआ बोलिए? स्पर्श रेखा का। अब देखिए, अब किसका समीकरण लिखना है, एक क्वेश्चन दो नंबर में पूछा गया है, अभिलंब रेखा का समीकरण लिखना है, इक्वेशन ऑफ नॉर्मल लाइन, ठीक है, मेरी बात समझिएगा। तो अगर अस-, अभिलंब रेखा का समीकरण लिखना है तो अभिलंब रेखा की प्रवणता चाहिए ना, ठीक है। तो माना, माना अभिलंब रेखा की प्रवणता एम टू है, चलिए लिखिए, माना, माना अभिलंब रेखा, ये दोनों, दोनों चीज हमेशा चाहिए, अभिलंब रेखा की प्रवणता, ठीक है, क्या है बच्चा, एम टू है, क्लियर हुआ, एम टू है। तो चूंकि हम जानते हैं, चूंकि स्पर्श रेखा की प्रवणता और अभिलंब रेखा की प्रवणता का जो गुणनफल होता है बच्चा, वो माइनस वन होता है। ये आप नोट कर लीजिए, आप लिख लीजिए हिंदी में, स्पर्श रेखा की प्रवणता गुणते अभिलंब रेखा की प्रवणता इक्वल टू माइनस वन, ठीक है। तो हमको एम टू चाहिए इस बार, एम टू हो जाएगा माइनस वन अपान में एम वन, और एम वन कितना है बच्चा, एम वन माइनस टेन है, ठीक है। तो minus one by minus ten, finally क्या हो जाएगा, एम टू आ जाएगा वन बाई टेन।
बिंदुआ नहीं चेंज होगा, ध्यान दीजिएगा, पॉइंट वही रहेगा जीरो कॉमा फाइव, बोलिए हाँ या ना। तो अब हमको अभिलंब रेखा का समीकरण लिखना है, तो अभिलंब, अभिलंब रेखा की प्रवणता मिल गई और ये बिंदु वही रहेगा, ठीक है। किसी कर्व पर एक ही बिंदु पर आप स्पर्श रेखा और अभिलंब रेखा दोनों ड्रॉ कर सकते हैं। आप कहेंगे सर कैसे, तो लीजिए भैया ऐसे, ठीक है, ये तो स्पर्श रेखा हो गई, उसी बिंदु पर ये नॉर्मल हो जाएगा, एन, ये लाइन एन हो जाएगी और ये लाइन टी। तो बिंदु नहीं चेंज हो रहा है। अगर ये स्पर्श रेखा तो इसका स्लोप, इसकी प्रवणता एम वन, ठीक है, और ये है तो इसकी रेख, इसका प्रवणता एम टू, ये बात है, ये कौन से। तो सारे सवालों में आपने देखा होगा कि d y by d x, d y by d x, d y by d x निकाला गया, ठीक है। तो क्लियर हुआ। तो इसमें 14 में जो है दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा बिंदु दिया है, कर्व दिया है, बिंदु दिया है, कर्व दिया है, स्पर्श रेखा प्रैक्टिस करने के लिए सवाल आपके पास पर्याप्त है, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। ये भैया सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है बच्चा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। हम्म, स्पर्श रेखा का समीकरण के समांतर है, ठीक है। तो इसमें क्लियर हुआ, क्वेश्चन पहले पढ़ लीजिए, प्रश्न संख्या 15 में क्या है, ठीक है, इस सवाल में क्या है, कह रहा वक्र फलाना x square minus two x plus seven की स्पर्श रेखा का समीकरण याद करना है। ज्ञात कीजिए जो कि रेखा two x minus y, two x minus y plus nine equal to zero के समांतर हो और इसके समांतर हो। अब ये बताइए, हम बार बार बोल रहे हैं कि स्पर्श रेखा का समीकरण लिखना हो चाहे अभिलंब का, दो ये चीज चाहिए, एक तो प्रवणता और एक बिंदु। देखिए प्रवणता जो है पहले केस में, मान लीजिए दूसरा केस अभी इसको रहने देते हैं, जो पहले केस है कि ये जो लाइन है two x minus y plus nine equal to zero, इसकी जो प्रवणता है बच्चा, ठीक है, इसकी जो प्रवणता है इस लाइन के, ठीक है, इसको हम एम वन नाम दे देते हैं। एक लाइन दिया हुआ है अगर a x plus b y plus c equal to zero, उसकी प्रवणता कैसे निकालते हैं, माइनस एक्स का गुणांक क्या है बच्चा, टू है, वाई का गुणांक क्या है, कुछ नहीं तो माइनस वन है। अरे ये माइनस नहीं होता है जी, ये जो है ना, ये जो टू एक्स माइनस माइनस कुछ नहीं होता है, ये प्लस होता है, ये माइनस वन होता है, ठीक है, सही मायने में अगर देखा जाए माइनस वन होता है। तो यहाँ पर फाइनली जो ये आ गया टू, अब जब जो स्पर्श रेखा का समीकरण लिखना है इस कर्व पर जो कि इस लाइन के पैरेलल है, अब दो लाइन पैरेलल होती हैं तो क्या चीज बराबर होता है बच्चा, उसका स्लोप, उसकी प्रवणता। यानी कि सवाल में अप्रत्यक्ष रूप से हमको ये कह दिया है कि बेटा जो है स्पर्श रेखा का जो प्रवणता है वो क्या है, दो है, ठीक है। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता ये तो इस प्रश्न के हिसाब से आया कि प्रवणता दो है। एक प्रवणता हम भी निकालते हैं कैसे, d y by d x करके, ठीक है, d y by d x करके। तो यहाँ पर सॉल्यूशन देखें बेटा, एक प्रवणता यहाँ पर है, सॉल्यूशन शुरू हो गया d y by d x, clear हुआ। ये हो जाएगा बच्चा two x minus two plus seven का जीरो हो जाएगा। ये किसकी प्रवणता है, अरे स्पर्श रेखा की। D y by d x तो स्पर्श रेखा की प्रवणता देता है और स्पर्श रेखा की प्रवणता ऑलरेडी टू है, ठीक है। यहीं पर रख देंगे टू, तो हमको बिंदुओं तो ढूंढना है, टू एक्स माइनस टू इधर लाएंगे फोर, ठीक है, और यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स, एक्स का मान आ जाएगा टू, ठीक है, एक्स का मान टू आ गया तो इसमें रख देंगे बच्चा तो वाई का मान आ जाएगा। हम बोल रहे हैं ना वो पॉइंट ढूंढना है, वो बिंदु जिस पर स्पर्श रेखा का समीकरण लिखा जाए, ठीक है। इसमें रखेंगे समीकरण एक में y का मान दो, तो दो स्क्वायर बोले तो चार, ठीक है, माइनस टू इंटू टू, ठीक है, प्लस सेवन, फाइनली हमारा सेवन आ जाएगा, ठीक है। इसलिए बिंदु है, जो बिंदु है बच्चा वो है टू कॉमा सेवन, जिसको हम एक्स ज़ीरो बाद में वाई ज़ीरो नाम देंगे। तो क्या आ गया, स्पर्श रेखा का समीकरण बहुत आसानी से लिख सकते हैं क्योंकि पॉइंट पता चल गया और क्या पता चल गया, प्रवणता। प्रवणता जानते कहाँ से निकला है, इस लाइन के हेल्प से, क्योंकि प्रश्न में ऐसा बोला है कि जो स्पर्श रेखा आपने ड्रॉ किया है बच्चा, ठीक है, टी, वो इस लाइन के जिसका समीकरण हमको दिया है two x minus y plus nine equal to zero, ये बात। अगर ये स्पर्श रेखा की प्रवणता इस लाइन के पैरेलल है तो क्या है, इसकी प्रवणता जो होगी वही इस टेंजेंट लाइन की होगी। क्लियर हुआ? तो हो गया। समीकरण लिख लीजिएगा, क्या एक ही चीजें बार बार लिखें, क्या है भैया, y minus y zero m x minus x zero. Clear हुआ? बोलिए हर हर महादेव।
हो गया तो हो गया काम खत्म। जब अभिलंब रेखा की यहाँ से जो दूसरी वाली लाइन, ये आपके लिए होमवर्क है, देखते हैं कितने बच्चे कर पाते हैं। पंद्रह के बाद कितने क्वेश्चन बचे हैं भाई? छब्बीस सत्ताईस तो बहुविकल्पी हैं, उसके बाद सारे प्रश्न बहुत आसान हैं। इसके बाद पंद्रह के बाद सारे प्रश्न बहुत आसान हैं, आप खुद से ट्राई करेंगे। बिंदु दिया है, बहुत प्रश्न तो ऐसे हैं, पॉइंट दिया है, प्रवणता निकालना है, स्पर्श रेखा का समीकरण लिख देना है, चाहे अभिलंब रेखा का समीकरण। तो इतनी बातें अगर आपको समझ में आ गई हैं तो पंद्रह के बाद जितने भी सारे प्रश्न हैं ये होमवर्क है बच्चा, ठीक है। ये सब प्रश्न देखिए कितना आसान है, पॉइंट दिया है, स्लोप निकाल लीजिए। प्रश्न संख्या सोलह होमवर्क क्या है बच्चा? प्रश्न संख्या सोलह से लेके कितना है, बहुविकल्पी भी ट्राई कर लीजिएगा, ट्वेंटी सेवन तक। साथ में उदाहरण, उदाहरण आपको ट्राई करना बहुत इंपॉर्टेंट है, है चीजें, उदाहरण भी करना है। तो अब क्लास खत्म होने के बाद खाना वाना खा के थोड़ा चाय हल्का खाना खाइएगा और बैठ जाइएगा बाकी सवाल लगाने। टाटक टाटक रहेगा, ताज़ा ताज़ा रहेगा तो आप भी कर ले जाएंगे, ठीक है। I hope आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। Unacademy पर मैंने साढ़े तीन बजे, साढ़े तीन से साढ़े चार दिन में वेक्टर अलजेब्रा वहाँ चल रहा है, बहुत बढ़िया सेशन है, बहुत डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट कैसे निकालते हैं दो दिए हुए वेक्टर का, उस पर हम चर्चा कर रहे हैं, बहुत बढ़िया सेशन चल रहा है, ठीक है। एक वेक्टर ए है बच्चा, एक वेक्टर बी है, दोनों के बीच में कोण थीटा है, ठीक है। ए डॉट बी जो है vector A comma vector B comma ये इंटू कॉस थीटा, ये चीज इस पे हमने चर्चा किया है और चर्चा कर रहे हैं, तो वहाँ भी सेशन आप attend करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, नहीं पा पा रहे हैं तो Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लें और वहाँ सुधीर कुमार राजभर सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे, ठीक है। ऊपर सर्च करेंगे तो एजुकेटर मिल जाते हैं, जिससे भी पढ़ना है आप, ठीक है। तो ये भी इम्पॉर्टेंट है, दो चीज़ें आप सीख रहे हैं, एक साथ में अवकलज के अनुप्रयोग और साथ में सदिश बीजगणित, जो कि आपके पार्ट सेकंड बुक का हिस्सा है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही बच्चों, आज I hope आपको मज़ा आया होगा, चीज़ें अच्छी लगी होंगी और क्लियर हुआ होगा कुछ न कुछ ज़रूर। आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।